आल्राइट लेडिस एंड जेंटलमें तो आज हम बात करेंगे कि क्या कोई अपना केस खुद लड़ सकता है अपने केस की खुद पैरवी कर सकता है या नहीं so answer of this question is yes बिल्कुल कोई भी अपने केस की खुद पैरवी कर सकता है उसको लड़ सकता है अपने केस को खुद चला सकता है यह तो हो गई जन्रल बात लेकिन अब कानून क्या है कौन सा यह कानून कहता है कौन सा एक्ट कहता है कौन सा की ये सब हो सकता है रियल में तो Constitution of India यानि कि Under Article 19 Subclosure A Freedom of Speech and Expression इस बात की हमें गारंटी देता है यानि कि हम अपने विचार वियास कर सकते हैं यानि कि हमें बोलने की आ जाती है और हमें पूरा राइट है बोलने का अपने विचार रखने का ये तो हो गई एक वाइड बात यानि कि आप बोल सकते हो कुछ भी कर सकते हो अपनी language से अब हम केस की बात करते हैं तो जो केस का particular provision है वो हमें कहा मिलता है तो according to section 32 of Advocate Act 1961 ये हमें permit करता है यानि कि permit करता है कि आप अपना केस खुद लड़ सकते हो आपको कोई रोक नहीं सकता कि आप अपना केस खुद क्यों लड़ रहे हो लेकिन आपको इस चीज के लिए पूरा knowledge होना चाहिए तब ही आप अपने केस की पैरवी कर सकते हो यानि कि आपको पूरी proper knowledge होनी चाहिए आपको थोड़ा experience होना चाहिए ये तो हो गई general बात है लेकिन क्या हमें अपना केस खुद लड़ना चाहिए हमें खुद अपने केस की पैरवी करनी चाहिए हाँ या ना तो अगर आप सरल सब्दों में समझना चाहिए या फिर एक ठंडे दिमाग से सोचे तो आपको अपने केस की पैरवी बिल्कुल भी नहीं करनी चाहिए क्योंकि आपको कोई experience नियर लौका आपने देखा होगा कि जो वकील होते हैं वो भी काफी time practice करके तब जाके उन्हें experience होता है तब जाके वो written statement बना पाते हैं तब जाके वो document वाला काम कर पाते हैं पढ़ने से कुछ नहीं होता उन्हें experience होना जी है तो आप अपना case खुद ना लड़ें ये risk आप ना लें क्योंकि आपको आपने देखा होगा फिल्मों में होता है पिक्चरों में होता है खुद लड़ते हैं तो देखो वो reality में इतना successful नहीं है आप किसी experience वकील से अपना case लड़वाएं और proper satisfaction लेजी अगर आप खुद करते हो जिस काम में आपको कुछ पता ही नहीं है आपको proper knowledge नहीं है तो आप उस काम को कैसे कर पाओगे तो थोड़ा सा risk लीजिए आप advocate hire कीजिए और अपना case लड़िए अगर आप चाते हो कि free में वकील suppose किसी conditions में आपके पास पैसे नहीं है या आपकी financial हालत ठीक नहीं है कि आप advocate को दे सके हैं या कुछ कर सके हैं आप उस चीज़ के लिए free में advocate hire कर सकते हैं अगर आपने अगर आपको free में advocate करना है और कैसे करना आपको पता नहीं है तो आप हमारी ये वीडियो देखके free में advocate भी hire कर सकते हो अपने लिए so I hope it is clear now bye